हिमाचर परदीश स्कूल शिक्षा बोर्ड द्वारा टैट 2020 के आठ विश्यों की प्रिक्षा का आयोजिन आज दे किया जाएगा बोर्ड ने इसके लिए तैयारियां पूरी कर ली हैं इससे पूरब परदीश में बढ़ रहे COVID-19 के मामलों के चलते बोर्ड द्वारा पूरम में निर्दारत टैट की प्रिक्षा को स्तगित कर दिया गया है बोर्ड ने अब प्रिक्षा के लिए पूने निर्दारत शैडूल के अंसार JBT और सास्त्री टैट प्रिक्षा आज और TZT Non-Medical और Teacher की टैट प्रिक्षा 26 अगस्त TZT Arts और Medical की टैट प्रिक्षा 27 अगस्त पंजाबी व उर्दू टैट प्रिक्षा 28 अगस्त को आयोचित की जाएगी अब्यार्थी टैट प्रिक्षाओं के लिए अपने अनुक्रमाक पत्र बोर्ड की वेब साइट पर दिर्शाएगे लिंक पर जाकर अपना अप्लिकेशन नमबर बोर्ड डेट आफ वर्थ डाल कर डाउनलोड कर सकते हैं COVID-19 के जलते बोर्ड ने इस बर्ष टैट प्रिक्षा हेतू प्रिक्षा केंदरों में भी इजाफा किया है पुरुप की प्रिक्षाओं के लिए बोर्ड ने 90 प्रिक्षा के अंदर बनाई थे जब कि इस बर्ष 150 प्रिक्षा के अंदर बोर्ड द्वरा ट्याट प्रिक्षाओं के लिए बनाए गई हैं हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड की चेर्मेर डक्टर शूरिश कुमार सोनी ने बताया कि बोर्ड द्वारा टैट प्रिक्षा 25 अगस्त से संचालित की जा रही हैं जिसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं बोर्ड ने लगवक 150 प्रिक्षा के इंदर टैट प्रिक्षा के लिए बनाए हैं इससे पहले हुई टैट प्रिक्षा के लिए बोर्ड ने लगवक 90 प्रिक्षा के इंदर बनाए थे हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के मताबिक COVID-19 के मदे नजर प्रिक्षा संच चालल में बविन स्रक्षा माप देंट को अपनाया जाएगा। की तो इसमें पहले जो हमारे पास सेंटर होते थे टैट की परिक्षा को अवजित करने के लिए तो वो लगबक मैक्समिम जो सेंटर नब्बे हुआ करते थे लेकिन इस वक्त बढ़ा कर हमने 150 सेंटर कर दिये हैं एक्जामिनेशन सेंटर कर दिये हैं यह इसलिए किया है कि चालना ठीक प्रकार से हो सके तो कम विद्यारती हमने सेंटर को दिये हैं और यदि आप संख्या की बात करते हैं तो अलग-लग विश्यों में संख्या अलग-लग है यदि उर्दू-पंजाबी में देखें तो इसमें संख्या बहुत कम है च्जे-विटी टैट 750 कर लिया है लेकिन आर्ठ्स विशह का जो टैट बी ए करते हैं विद्यारती उसके बाद जो टैट होता है उसमें संख्या जदा है बाइस हाजार के गरीब है लेकिन वाकी विशेओं में संख्या इससे कम है तो सोचिल डिस्टेंसिंग के नॉर्म को उसका पालन करते हुए हम अच्छे से एक्जाम कर ले